केंद्रीय जाँच agency director general of GST intelligence व आयकर विभाग की छापेमारी में अब तक की सबसे बड़ी कर चोरी का पता चला है। कानपुर के इस व्यापारी पीयूष जैन की करीब 1000 करोड़ की चल अचल संपत्ति का खुलासा हुआ है। हैरानी की बात यह है कि इन संपत्तियों का मालिक पीयूष जैन बहुत साधारण जिंदगी जीता था। शादी ब्याह में अक्सर वह मोटरसाइकिल या अपनी पुरानी खटारा कार से पजामा शर्ट पहनकर पहुँच जाता था। बताते हैं कि अपनी वास्तविकता छिपाने के लिए पीयूष एक दो साल में चौकीदारों और नौकरों को भी बदल देता था। अभी तक जाँच एजेंसी ने दो सौ सत्तावन करोड़ रुपए नकद, कई किलो सोना, 16 बेशकीमती प्रॉपर्टी के दस्तावेज बरामद किए हैं। दुबई में दो प्रॉपर्टी, कन्नौज में सात, दिल्ली में एक, मुंबई में दो और कानपुर में चार संपत्तियाँ मिली हैं। 50 घंटे से ज्यादा तक चली पूछताछ के बाद पीयूष को रविवार को गिरफ्तार कर लिया गया था। उसने काकादेव थाने में महिला हेल्प डेस्क के कमरे में एक कंबल ओढ़कर सर्द रात गुजारी। सोमवार को कानपुर सेशन कोर्ट ने पीयूष को 14 दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया। छापे में पीयूष के इत्र व गुटखा व्यापार का पता चला है। पीयूष 40 से ज्यादा कंपनियों का मालिक है। इनमें से दो कंपनियाँ मिडिल ईस्ट में हैं। कन्नौज में पीयूष की परफ्यूम फैक्ट्री है, कोल्ड स्टोरेज व पेट्रोल पंप भी है। मुंबई में पीयूष का हेड ऑफिस है। इत्र का सारा बिजनेस मुंबई से होता है और यहीं से इत्र विदेश भेजा जाता है। उसका कारोबार कानपुर आधारित है। कन्नौज की जैन स्ट्रीट में पुश्तैनी घर है। चर्चा है कि आगामी विधानसभा चुनाव के लिए उसके पास पैसा जमा किया जा रहा था, जिसकी भनक केंद्रीय जाँच एजेंसी को लग गई थी। पीयूष पर आरोप है कि बोगस फर्मों के नाम से बिल बनाकर कंपनी ने करोड़ों की जीएसटी चोरी की। उसके घर से 200 से अधिक फर्जी इनवॉइस व ई बिल मिले हैं। सात घरों पर छापेमारी में 350 फाइल और 27 दस्तावेज मिले। कानपुर के मकान से 18 लोकर व 500 चाबियाँ मिली हैं। पीयूष के पिता महेश चंद जैन पेशे से केमिस्ट हैं। उनके बेटों पीयूष और अम्बरीश ने इत्र व खाने पीने की चीजों में मिलाए जाने वाले एसेंस बनाने का तरीका उन्हीं से सीखा था।